अस्सलाम वालेकुम। आज इस video में प्रॉब्लम 4.11 को सॉल्व करना है। तो जिस तरह पुराना सवाल हमने सॉल्व किया था नॉर्टन का, आज भी हमने नॉर्टन का सवाल सॉल्व करना है। और आज वाला Circuit के अंदर सिंपल हमने अपने पुराने लेक्चर को रिवाइज़ करना है और इसी तरह आपके साथ साथ थेवेनिन भी रिवाइज़ हो रहा है आप लोगों का, ठीक है। तो अब आपने यहाँ सिंपल देखना क्या है, Circuit कौन सा है आपके पास, ये Circuit गिवन है, सोर्सेज कौन सी है, इंडिपेंडेंट सोर्सेज मौजूद हैं। तो केस वन अप्लाई होगा। तो केस वन अप्लाई करना है तो उससे पहले हमें निकालना होता है आर टी एच। तो आर टी एच निकालने के लिए क्या करना होगा हमें, और आप लोगों को पता है आर टी एच के लिए हमें कुछ काम नहीं करना, सिंपल सोर्सेज को ऑफ करना है। जब सोर्स को ऑफ करेंगे हम तो ये जो voltage source है ये शॉर्ट हो जाएगी, इस तरह ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। ओपन हो रहा है, बस मैं इसको फिर ओपन नहीं बना रहा, मैं इसको बस इसको इस तरह कर रहा हूँ, इस तरह हो गया। और ये 180 और यहाँ पर कुछ नहीं है, ठीक है। तो एक इस तरह निकालना है हमें ए बी। आप लोगों को एक लेक्चर दोबारा रिवाइज करवा देता हूँ, पुराना वाला आर थेवेनिन वाला, आर थेवेनिन कह रहा हूँ, ये आर टी एच वाला, ये वन एटी, 180 है ये, ठीक है। जब भी हमें आर इक्विवेलेंट निकालना होता था ए और बी के अक्रॉस, तो आपको बताया था कि अपोजिट साइड से शुरू करते हैं, ताकि ये समझे जो शुरू का लेक्चर था वो भी रिवाइज हो गया एक तरह का। जहाँ से हमने स्टार्ट करना है उसके लेफ्ट साइड से स्टार्ट करना है, मीन्स कि यहाँ से स्टार्ट करना है। तो आप देखें 90 और 90 किसके अंदर है, series के अंदर है। तो आप सिंपल यहाँ पे क्या करेंगे, आर प्राइम क्या हो जाएगा, 90 प्लस 90 180, ठीक है। तो आपके पास ये 180 आ गया। अब देखें इसके अंदर Circuit कुछ यूँ बनेगा, ये parallel हो गया इसके साथ और ये parallel हो गया इसके साथ, तो ये 180। तो अब यहाँ पर एक फार्मूला है, बहुत ईजी फार्मूला है जो कि आप लोगों को लगाना है parallel combination के अंदर। जब भी parallel combination के अंदर वैल्यू सेम हो जाए 180 180, तो आपने सिंपल एक फार्मूला ये लगाना है। अच्छा, यहाँ पे मैंने आर थेवेनिन लिख दिया, यहाँ पे आर नॉर्टन आएगा, ठीक है, क्योंकि हम नॉर्टन के लिए काम कर रहे हैं ना, तो ये आर नॉर्टन। तो आपने क्या करना है, वैल्यू को ऊपर रखना है और जितने ब्रांचेज हैं ना, एक दो ब्रांचेज हैं, डिवाइड बाय टू, तीन ब्रांचेज होती हैं तो डिवाइड बाय थ्री, ठीक है। तो बस ये फार्मूला था सिंपल। तो आपके पास आर नॉर्टन क्या आ गया, 90 ओम्स, ठीक है, जो कि आप देख सकते हैं आंसर के अंदर हमारे पास गिवन है 90 ओम्स। तो हमने आर थेवेनिन तो निकाल लिया, सॉरी आर नॉर्टन, ये थेवेनिन मैं कहता हूँ तो उसको रेफर यही करें, नॉर्टन है, ठीक है। तो अब मुझे काम क्या करना है, अब मुझे Circuit दोबारा ड्रॉ करना है फॉर वी नॉर्टन के लिए। तो ड्रॉ कर लेते हैं Circuit को, कुछ ये Circuit इस तरह ड्रॉ होगा, ये 90 वाला और ये करंट सोर्स नीचे आ जाएगी, ठीक है, and this one is this. फिर ये 90 है, फिर यहाँ पर 180 वाली, and this is A and this is B. तो ये 180 था, ठीक है, ये 180 है और ये 90 है, ये भी 90 है, and I think it 450 था, एंड दिस इज़ 2 एम्पेयर। तो देख लेते हैं इसको, तो 450 एंड 4 एम्पेयर, ठीक है, तो यहाँ पर हमने 4 एम्पेयर करना है। तो ये Circuit मैंने ड्रॉ कर लिया। अब मुझे निकालना है वी नॉर्टन। तो वी नॉर्टन के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये मुझे फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो अब देखें मुझे वी नॉर्टन निकालना है इस परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर कह रहा हूँ, ये जो वर्टिकल ब्रांच है मेरे पास parallel कॉम्बिनेशन के अंदर, जो कि यहाँ पर एक इमेजिनरी सपोज करने के यहाँ पे एक ब्रांच आएगा, तो इसके साथ parallel कॉम्बिनेशन बनेगा, ठीक है। तो अब आपने यहाँ पर इसके ऊपर voltage निकालना है, तो यहाँ पर voltage मेजर कर लेते हैं। ये वी वन कह देता हूँ मैं इसे, यहाँ पे वी टू कह देता हूँ और यहाँ पर वी थ्री कह देता हूँ, ठीक है। तो मैंने सिंपल ये काम कर दिया, V one V two V three. अब देखें मैं यहाँ पे मैश क्यों नहीं लगा रहा, मैश लगाता तो मुझे दो इक्वेशन लिखनी पड़ती, बट आप यहाँ पर देखें तो ये वाली जो ब्रांच है ये कौन सी है, करंट सोर्स है। तो मुझे यहाँ पे मैश इसलिए नहीं लगाऊंगा क्योंकि मुझे यहाँ पे वोल्टेजेस की इक्वेशन लिखनी होती है, तो करंट सोर्स आ गई है तो मैं यहाँ पर मैश नहीं लगाऊंगा, ठीक है। जब करंट सोर्स आ जाएगी किसी भी इन बिटवीन मैश के, तो आपने यहाँ पे मैश एनालिसिस नहीं लगाना, फिर आप बेटर यही है कि आप इसे नोड में कन्वर्ट कर लें, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर देखें V one V two V three, तो मुझे पहले सबसे पहले वी वन की इक्वेशन लिखनी है, तो वी वन की इक्वेशन तो मैं डायरेक्ट लिख दूंगा 450, ठीक है। अब सेकेंडली देखें कि कौन सा करंट एंटर करेगा। अब करंट कौन सा एंटर कर रहा है, अब इस नोड के ऊपर यहाँ से ये करंट फ्लो करते हुए यहाँ जाएगा और ये करंट यहाँ फ्लो करते हुए यहाँ ऊपर जा रहा है। मार्किंग कर लेनी है। तो अब आपने यहाँ पे लिखना क्या है, V one minus V two upon ninety, फिर प्लस फोर आ रहा है इज इक्वल टू लीफ कौन सा कर रहा है, V two minus V three upon ninety, V two minus V three upon ninety, ठीक है। अब आप यहाँ पे क्या करें, एलसीएम ले लें सिंपल, तो V one minus V two and nine four the thirty six होता है और जीरो एज इट इज़ आ जाएगा, थ्री सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है। कैलकुलेटर से मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं आप लोग। तो ये ninety is equal to V two minus V three upon ninety, तो नाइन्टी से नाइन्टी कैंसिल आउट कर दें तो आपके पास क्या बचा है यहाँ पर, V one minus V two plus three sixty is equal to V two minus V three. अच्छा, मैं यहाँ पर वी वन की वैल्यू पुट कर देता हूँ जो कि आई थी फोर फिफ्टी, ठीक है। फोर फिफ्टी मैंने वैल्यू को पुट कर दिया है। अब आप इसको एक जगह कर लें तो थ्री सिक्सटी प्लस फोर फिफ्टी, तो ये आपके पास हो जाएगा फोर फिफ्टी। कैलकुलेटर में डाल के कर लें ज़्यादा अच्छा रहेगा।
मैं इसी तरह काम कर रहा हूँ, फोर वन एट, तो एट वन ज़ीरो मेरे पास बनेगा, eight one zero is equal to ये माइनस है वहाँ जाके प्लस हो जाएगा, two V two and minus का वी थ्री, ठीक है। तो ये मेरे पास आ गई इक्वेशन नंबर टू। अब मुझे काम करना है इक्वेशन नंबर थ्री के लिए, जो कि वी थ्री है मेरे पास नोड। तो अब आप यहाँ पर देखें कि कौन कौन सा करंट एंटर करेगा, तो करंट एक ये एंटर करेगा और कुछ एंटर नहीं कर रहा, और यहाँ से ये लीव करते चले जाएगा। तो आपने सिंपल लिखना क्या है, आपको यहाँ पे लिखना है वी टू, एक minute, V two minus V three upon ninety, और लीव क्या कर रहा है V three upon one eighty, ये लीव कर रहा है। तो आप इसको कैंसिल आउट करें तो टू आ जाएगा, ये two V two minus two V three और is equal to V three, ठीक है। तो टू वी टू ऐसे ही आ गया, two V two is equal to वहाँ जाएगा तो थ्री वी थ्री। तो आपके पास एक इक्वेशन और आ गई, इक्वेशन नंबर थ्री। अब मैं देखें, मैं यहाँ पर टू वी टू को डिवाइड क्यों नहीं करवा रहा, थोड़ा सा सेंस अगर आप देखेंगे इक्वेशन के अंदर तो ये टू वी टू हो जाएगा, ठीक है, और ऊपर आप देखना चाहें तो यहाँ पर टू वी टू है। तो मैं डिवाइड इसलिए नहीं करवा रहा क्योंकि मैं इसकी जगह पूरी एक वैल्यू पुट कर रहा हूँ, ठीक है। तो टू वी टू की जगह मैं क्या पुट कर सकता हूँ, थ्री वी थ्री। तो मैं यहाँ पर सिंपल यही काम करूँगा कि इसकी वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट कर दूँगा। तो करूँगा क्या मैं, सिंपल देखें एट वन ज़ीरो ऐसे लिखा is equal to two V three, two V two की वैल्यू क्या है, थ्री वी थ्री। बस ये इतना सा काम था जो कि मैंने इतना कर लिया, ठीक है। और अच्छा यहाँ पे वी थ्री है हमारे पास, यहाँ पर वी थ्री लिख लेते हैं एंड इसको आप सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा, two V two and V three, sorry यहाँ पर मिस्टेक हो गई है, थ्री वी थ्री। तो आप इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो वी थ्री आपके पास क्या बनेगा, वी थ्री आपके पास बनेगा eight one zero upon two which is equal to four zero five, ठीक है। कैलकुलेटर में करके देख सकते हैं। तो eight one zero eight one zero upon two four zero five आ गया। तो ये मेरे पास voltage आ गया और आपको पता है कि वी थ्री को मैं रेफ़र कर सकता हूँ वी नॉर्टन से। तो वी नॉर्टन मेरे पास किसके बराबर है, फोर ज़ीरो फाइव voltage के, ठीक है। तो मेरे पास ये नॉर्टन आ गया। अब आपको फाइंड क्या करना है, करंट फाइंड आउट करना होता है। नॉर्टन के अंदर हमें फाइंड क्या करना होता है, करंट आई नॉर्टन निकालना होता है। तो आई नॉर्टन निकालने के लिए क्या फॉर्मूला है, simple I Norton is equal to V Norton upon R Norton, ठीक है। तो आप देखें यहाँ पर फोर ज़ीरो फाइव रखेंगे, अपॉन में क्या रखेंगे, आर थेवेनिन जो कि वैल्यू आई थी हमारे पास नाइन्टी, इसको डिवाइड करवा लें इसको अगर मैं डिवाइड करवा दूँ 90 से तो मैं, मुझे मिल जाएगा 4.5, ठीक है। तो ये 4.5 एम्पेयर। तो आज का Circuit सिर्फ इतना सा था और आप इसको आंसर वेरीफाई भी कर सकते हैं। और एक चीज़ मैं भूल गया हूँ दोबारा, Circuit बनाना नहीं भूलना, ठीक है। देखें ये हमारे आंसर आ गए। तो एक अब इसका Circuit ड्रॉ कर लेते हैं। Circuit को नहीं भूलना है, ये आप लोगों को बाद में बार बार याद दिला रहा हूँ, ठीक है। तो आपको सबसे पहले एक करंट सोर्स ड्रॉ करना है एंड एक resistor parallel combination में, और यहाँ पर आपने आर एल, ये आर एल आ गया and this is R T H. तो ये आपके पास आया था आर नॉर्टन, ये 90 आया था and this one is 4.5, ठीक है। तो बस आपको ये Circuit ड्रॉ करना लाजमी है नॉर्टन के लिए, थेवेनिन के लिए आप लोगों को बता चुका हूँ। तो आज की video के अंदर समझिए किस तरह का रिवीजन था जो कि हमने दोबारा काम किया है, अपना थेवेनिन को रिवाइज़ किया है और नॉर्टन के फर्स्ट केस को भी रिवाइज़ किया है। तो कुछ भी अगर मसला हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा।